नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार झारखंड के सबसे बड़े YouTube news channel live cities को और मैं हूं आपके साथ प्रियांक सौरभ। इस वक्त की बड़ी खबर यह है कि सीटेट और एसटीईटी पास अभ्यर्थियों द्वारा लगातार जो आंदोलन किया जा रहा था शिक्षक नियुक्ति को लेकर, अब वो सफल होता जा रहा है। सरकार ने बड़ा फैसला ले लिया है। जी हां, शिक्षा विभाग ने बड़ा फैसला ले लिया है कि राज्य में 1,38,000 शिक्षकों की बहाली की जाएगी। यह इस वक्त की एक बड़ी खबर है। लगातार तीन दिनों से शिक्षा विभाग को लेकर लगातार शिक्षा विभाग के प्रति नाराजगी जताते हुए बिहार के एसटीईटी और CTET पास अभ्यर्थी लगातार आंदोलन कर रहे थे, नियुक्ति की मांग पर अड़े थे, जिसको लेकर राज्य में सियासत भी गर्म हुई। कई नेताओं ने इस पर बयान भी दिया और अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज भी किए गए। लेकिन इस वक्त की यह बड़ी खबर है कि शिक्षा विभाग ने एक बड़ा फैसला ले लिया है कि राज्य में बहुत जल्द 1,38,000 शिक्षकों की बहाली की जाएगी, जिसमें एक लाख प्राथमिक शिक्षक होंगे, वहीं अड़तीस हजार माध्यमिक शिक्षकों की बहाली की जाएगी। आपको बता दें कि इस दौरान एक बड़ा फैसला यह भी लिया गया है कि एसटीईटी यानी 2011 में जो टीईटी का एग्जाम लिया गया था उसमें पास अभ्यर्थियों की भी वैधता दो साल के लिए बढ़ा दी गई है। बताया जा रहा है कि 2017 में भी जिन अभ्यर्थियों ने टीईटी की परीक्षा पास की थी उनकी भी वैधता बढ़ा दी गई है दो साल के लिए। और इस वक्त की यह जो बड़ी खबर है कि अब छात्रों का जो आंदोलन था वो सफल हो गया है, यानी अब नियुक्ति को लेकर जो आंदोलन चल रहा था, इस बीच में अब सरकार ने बड़ा ऐलान कर दिया है कि राज्य में एक लाख अड़तीस हजार शिक्षकों की बहाली होगी। कहीं ना कहीं छात्रों का यह आंदोलन सफल हो चुका है। छात्र की यह एक तरह से कह सकते हैं कि सांकेतिक जीत हो चुकी है। अब बहुत जल्द राज्य में शिक्षक की बहाली होगी। शिक्षकों की बहाली को लेकर बड़ा फैसला शिक्षा विभाग के तरफ से और लगातार तीन दिनों से चल रहे जो आंदोलन, शिक्षक भर्ती को लेकर जो आंदोलन चल रहा था, कहीं ना कहीं उसको लेकर एक बड़ा, उसको लेकर राहत देने वाली यह खबर है। लगातार इसको लेकर छात्र सड़क पर थे, लाठीचार्ज भी किया गया था और लगातार वो सरकार से मिलने की कोशिश कर रहे थे, विधानसभा घेराव करने की कोशिश कर रहे थे। डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी से भी मिलने का प्रयास किया था, जिसके बाद सुशील कुमार मोदी के बयान को लेकर सियासत गर्म हो गई थी। आज मदन मोहन झा भी पहुंचे थे, पप्पू यादव भी पहुंचे थे, लेकिन इसके बाद अब शिक्षा विभाग ने बड़ा फैसला कर लिया है। एक लाख अड़तीस हजार शिक्षकों की बहाली बहुत जल्द होने वाली है। आप बने रहे Live Cities के साथ। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द सब्सक्राइब करें और हर छोटी बड़ी खबर को विस्तार से पढ़ने के लिए live cities dot in पर जरूर जाएं। धन्यवाद।